श्री विचित्रवीर हनुमन्माला मन्त्रः। श्री गणेशाय नमः। ॐ अस्य श्री विचित्रवीर हनुमन्माला मन्त्रस्य श्रीरामचन्द्रो भगवान् ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्री विचित्रवीर हनुमान् देवता ममाभीष्टसिद्ध्यर्थे मालामन्त्रजपे विनियोगः। अथ करन्यासः। ॐ ह्रां अङ्गुष्ठाभ्यां नमः। ॐ ह्रीं तर्जनीभ्यां नमः। ॐ ह्रूं मध्यमाभ्यां नमः। ॐ ह्रैं अनामिकाभ्यां नमः। ॐ ह्रौं कनिष्ठिकाभ्यां नमः। ॐ ह्रः करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः। अथ अङ्गन्यासः। ॐ ह्रां हृदयाय नमः। ॐ ह्रीं शिरसे स्वाहा। ॐ ह्रूं शिखायै वषट्। ॐ ह्रैं कवचाय हुं। ॐ ह्रौं नेत्रत्रयाय वौषट्। ॐ ह्रः अस्त्राय फट्। अथ ध्यानम्। वामे करे वैरवहं वहन्तं शैलं परे शृङ्खलमालयाढ्यं दधानमाध्मातसुवर्णवर्णं भजे ज्वलत्कुण्डलमाञ्जनेयम्। ॐ नमो भगवते विचित्रवीरहनुमते प्रलय कालानलप्रभाज्वलत्प्रतापवज्रदेहाय अञ्जनागर्भसम्भूताय प्रकटविक्रमवीरदैत्य दानवयक्षराक्षस ग्रहबन्धनाय भूतग्रह प्रेतग्रह पिशाचग्रह शाकनीग्रह डाकनीग्रह काकनीग्रह कामनीग्रह ब्रह्मग्रह ब्रह्मराक्षसग्रह चोरग्रह बन्धनाय एहि एहि आगच्छागच्छ आवेशयावेशय मम हृदयं प्रवेशय प्रवेशय स्फुर स्फुर प्रस्फुर प्रस्फुर सत्यं कथय कथय व्याघ्रमुखं बन्धय बन्धय सर्पमुखं बन्धय बन्धय राजमुखं बन्धय बन्धय सभामुखं बन्धय बन्धय शत्रुमुखं बन्धय बन्धय सर्वमुखं बन्धय बन्धय लङ्काप्रसादभञ्जन सर्वजनं मे वशमानय वशमानय। श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं सर्वानाकर्षय आकर्षय शत्रून् मर्दय मर्दय मारय मारय चूर्णय चूर्णय खे खे खे। श्रीरामचन्द्राज्ञया प्रज्ञया मम कार्यसिद्धि कुरु कुरु मम शत्रून् भस्मी कुरु कुरु स्वाहा। ॐ ह्रां ह्रीं ह्रूं ह्रैं ह्रौं ह्रः फट् श्रीविचित्रवीरहनुमते मम सर्वशत्रून् भस्मी कुरु कुरु हन हन हुं फट् स्वाहा। एकादशशतवारं जपित्वा सर्वशत्रून् वशमानयति नान्यथा इति। श्रीविचित्रवीरहनुमान्मालामन्त्रः सम्पूर्णम्। तो प्रिय दर्शकों, आप इस स्तोत्र का पाठ करें, संपूर्ण लाभ आपको प्राप्त होगा। यह बहुत ही शक्तिशाली स्तोत्र है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएं। श्री घटिकाचल हनुमत स्तोत्रम। शङ्खचक्रधरं देवं घटिकाचलवासिनं योगारूढं ह्याञ्जनेयं वायुपुत्रं नमाम्यहं। भक्ताभीष्टप्रदातारं चतुर्बाहुविराजितं दिवाकरद्युतिनिभं वन्देऽहं पवनात्मजं। कौपीनमेखलासूत्रं स्वर्णकुण्डलमण्डितं लङ्घिताब्धिं रामदूतं नमामि सततं हरिं। दैत्यानां नाशनार्थाय महाकायधरं विभुं गदाधरकरो यस्तं वन्देऽहं मारुतात्मजं। नृसिंहाभिमुखो भूत्वा पर्वताग्रे च संस्थितं वाञ्छतं ब्रह्मपदवीं नमामि कपिनायकं। वालादित्यवपुष्कञ्च सागरोत्तारकारकं समीरवेगं देवेशं वन्देऽहमितविक्रमं। पद्मरागारुणमणि शोभितं कामरूपिणं पारिजाततरुस्थं च वन्देऽहं वनचारिणं। रामदूतनमस्तुभ्यं पादपद्मार्चनं सदा देहि मे वाञ्छितफलं पुत्रपौत्रप्रवर्धनम्। इदं स्तोत्रं पठे नित्यं प्रातःकाले द्विजोत्तमः तस्याभीष्टं ददात्यासु रामभक्तो महाबलः।
प्रिय भक्तों, घटिकाचल हनुमत स्तोत्र बहुत ही प्रभावशाली स्तोत्र है। इसका पाठ आप नित्य करें, आपको लाभ अवश्य ही प्राप्त होगा। हनुमत्कवचं गन्धमादनशैलस्य पुण्डस्योपरि संस्थितं सुखासीनं ब्रह्मपुत्रं वसिष्ठमिष्टुमिच्छति। वालखिल्यादयो देवा सवेवौघा महर्षयः। आभ्यागम्य वसिष्ठं तं नमस्कृत्य यथाक्रमं पूजिता ऋषयः सर्वे तमूचुः प्रियपूर्वकं। हे ब्रह्मन्याचितोऽस्माकं तमेवार्थं शुभप्रदम्। अस्मिन् पूर्वं हनुमते विक्रमं जगदुत्तमं। त्वामृते कः समर्थोऽत्र हनुमत्कवचं शुभं। विख्यातानि सहस्राणि नामानि विविधानि च। कवचं रामचन्द्रो वै अजपत्परमादरात्। एवं ब्रह्मात्मजं ब्रह्मन् नेतावत्कथयस्व नः। कानि नामानि किं छन्दः को ऋषिः किञ्च देवता। को मन्त्रः केन दिग्बन्धः को विधिः किं फलं शुभं। सर्वं कथय मे ब्रह्मन् कवचेन समन्वितम्। इत्युक्तो मुनिवाक्यं तु सावधानेन सर्वतः। श्रुत्वा वचो वसिष्ठस्तु विस्मितः परमो ऋषिः। भवन्त एव सर्वाज्ञास्त्रिकालज्ञा जगत्त्रये। मदनुग्रह एवैष यां ब्रूहि परमर्षयः। एतत्प्रश्नं महापुण्यं रहस्यं परमाद्भुतं। कथयामि मुनिश्रेष्ठ तत्पृष्ठोऽहमशेषतः। शृणुध्वं हि यथा पूर्वं यथा पूर्वं सुविस्तरात्। वसिष्ठ उवाच। हरिः ओम्। विनियोगः। अस्य श्रीहनुमद्दिव्यकवचस्तोत्रमन्त्रस्य अनुष्टुप् छन्दः। श्रीराम ऋषिः, श्रीहनुमान् देवता, आञ्जनेयेति शक्तिः, वातात्मजेति दैवतं बीजं, श्रीहनुमानिति मन्त्रः, मर्कटराडिति कीलकं, वज्रकायेति कवचं, बलवानिति योनिः, दंष्ट्रायुधेति अस्त्रम्।
हृदयादिन्यासः। अञ्जनासूनवे नमः इति हृदये, रुद्ररूपाय नमः शिरसे स्वाहा, वायुसुतायेति शिखायै वषट्, अग्निगर्भाय नमः कवचाय हुं, रामदूताय नमः नेत्रत्रयाय वौषट्, ब्रह्मास्त्रस्तम्भनायेति अस्त्राय फट्। अथ ध्यानम्। ध्यायेद्बालदिवाकरद्युतिनिभं देवारिदर्पापहं देवेन्द्रप्रमुखं समस्तयशसं देदीप्यमानं रुचा सुग्रीवादिसमस्तवानरयुतं सुव्यक्ततत्त्वप्रियं संरक्तारुणलोचनं पवनजं पीताम्बरालङ्कृतम्। अथ कवचं। प्राच्यां वज्रतनुः पातु आग्नेयामग्निना जितः, याम्यां पात्वञ्जनीपुत्रो शोकघ्नः पिङ्गलेक्षणः। नैऋत्यां पातु दैत्यघ्नो वारुण्यामब्धिलङ्घनः, वायव्यां वायुजः पातु प्रयत्नेनोत्तरादिशः। पातु लक्ष्मणशोकघ्नो गमनः सर्वदा महान्। ऐशान्यामीशं पातु पातु यत्नेन नान्यथा। ऊर्ध्वमूर्धात्मनः पातु अधः पातालसाधकः। मन्त्रः। ॐ श्री हनुमते महापराक्रमाय सर्वकार्याणि इमानि मम साधय ह्रूं ह्रूं फट् स्वाहा। त्रिशिरोघ्नः शिरः पातु भालं भालेक्षणः प्रभुः। कर्णौ पात्विप्रकर्णस्यास्तथा छिन्द्याक्षसंहरः। हनुमान्मे हनु पातु नासिकां घ्रमनासिजित्। चतुर्वक्त्रहरो वक्त्रं पातु दन्तानि सर्वदा। शूलदंष्ट्राजितः पातु जिह्वायां दैत्यजिह्वः। भुजौ भुजायुधः पातु स्कन्धौ मे सन्धिकारकः। अङ्गुलीः पातु रामस्य वर्णाङ्गुलीयधारकः। नखान्नखायुधः पातु कङ्किनीभञ्जतस्तनौ। वक्षः पात्वस्म वक्षः घ्नो महोदरहरोदरं। केसरीनन्दनो मध्यं पातु पूर्वं प्रयत्नतः। नाभिं पातु सदा पद्म नाभश्च निजशक्तिमान्। पृष्ठं पातु रणे पृष्ठं नादेयः सर्वदा हितः। गुदं रक्तगुदः पातु गुह्यं गुह्यस्त्वलिङ्गकः। ऊरु पात्वहितस्योरु भञ्जनो ग्रामसत्वरः। स्थूलं जङ्घाख्यसंहारः पातु मे जङ्घयोर्द्वयोः। दैत्यानां शीर्षविन्यस्त पादः पात्वनिसम्पदौ। यत्नेन सर्वकर्माणि मर्मज्ञः पातु सर्वदा। रक्तरोमाह्वयध्वंसी रोमकूपानि पातु मे। अह्नि पात्वहितावध्यः रात्रौ रात्रिजयाधिकः। सन्ध्यां सन्धानकारण्यां रामायानीय दत्तवान्। सङ्ग्रामे तु महामोहान् सर्वदा सर्वतो जय। जले ग्रहहरः पातु वने लङ्कावनान्तकृत्। अस्थले भीमाग्रजः पातु गिरौ गिरिवनेश्वरः। सङ्ग्रामे बलवान् पातु अग्नौ लङ्काविदाहकः। गृहे मां पातु सर्वत्र कदलीवनमन्दिरः। हनुमत्कवचं यस्तु पठेद्विद्वद्वान् विचक्षणः। तत्फलं पुरतः सर्वं वक्ष्यामीह मुनीश्वर। श्रीसुदर्शनसंहितायां हनुमन्कवचं सम्पूर्णं। जय जय श्री हनुमदार्पणमस्तु। मङ्गलकवचम्। अस्य श्री अङ्गारककवचस्तोत्रमन्त्रस्य कश्यप ऋषिः, अनुष्टुप् छन्दः, अङ्गारको देवता, भौमप्रीत्यर्थं जपे विनियोगः। रक्ताम्बरो रक्तवपुः किरीटी चतुर्भुजो मे सगमो गदाभृत्। धरासुतः शक्तिधरश्च शूली सदा मम स्याद्वरदः प्रशान्तः। अङ्गारकः शिरो रक्षेन् मुखं वै धरणीसुतः। स्रवौ रक्ताम्बरः पातु नेत्रे मे रक्तलोचनः। नासां शक्तिधरः पातु मुखं मे रक्तलोचनः। भुजौ मे रक्तमाली च हस्तौ शक्तिधरस्तथा। वक्षः पातु वराङ्गश्च।
हृदयं पातु रोहितः, कटिं मे ग्रहराजश्च मुखं चैव धरासुतः। जानुजङ्घे कुजः पातु पादौ भक्तप्रियः सदा। सर्वाण्यन्यानि चाङ्गानि रक्षेन्मे मे सवाहनः। य इदं कवचं दिव्यं सर्वशत्रुनिवारणं भूतप्रेतपिशाचानां नाशनं सर्वसिद्धिदं सर्वरोगहरं चैव सर्वसम्पत्प्रदं शुभं भुक्तिमुक्तिप्रदं नृणां सर्वसौभाग्यवर्धनं रोगबन्धविमोक्षं च सत्यं मे तन्न संशयः। श्रीमार्कण्डेय पुराणे मंगलकवचं संपूर्णम्। प्रिय दर्शकों, मंगल कवच के आप नित्य ग्यारह पाठ श्रवण करें अथवा इनका पाठ करें, आपको इससे बहुत कुछ प्राप्त होने वाला है। सभी प्रकार के रोग, शोक, दरिद्रता सब समाप्त हो जाएगी, धन की प्राप्ति होगी। और आप पाठ करके देखें, लाभ आपको अवश्य मिलेगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। जय श्री राम।